नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। दोस्तों, जैसे कि मैं आपको बताता रहा हूं कि बहुत सी इंडियन कंपनीज अब वर्ल्ड लेवल का काम कर रही है डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग के अंदर, और इसके अंदर मैंने आपको बताया था डायनामेटिक टेक्नोलॉजी जो यूएस के एक ट्रेनर जेट के अंदर काम कर रही है। आज दोस्तों इसने भारतीय फाइटर जेट के अंदर भी एक बहुत बड़ी सप्लाई की है। आज इसी के ऊपर बात करेंगे। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों डायनामेटिक टेक्नोलॉजी ने यह कंफर्म किया है कि उसने तेजस फाइटर जेट की fuselage assembly, specially first front वाली फ्यूसिलेज असेंबली, या इसे आप साधारण भाषा में कहें तो आगे की बॉडी का जो हिस्सा होता है वो दे दिया है हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड को, और इससे पहले एचएएल ने इसे एक्सेप्टेंस भी दी थी। और दोस्तों इसे 2017 में पहली बार चुना गया था फ्रंट फ्यूसिलेज असेंबली को सप्लाई करने के लिए, specially light combat aircraft division के लिए। और उसके बाद 2019 के अंदर डायनामेटिक टेक्नोलॉजीज ने तेजस की मेन फ्यूसिलेज असेंबली को लॉन्च कर दिया हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के लिए, और अब ये पहली फ्यूसिलेज असेंबली 2020 के अंदर डिलीवर की जा रही है। चूंकि दोस्तों ये Company अभी बोइंग और साब के T seven A Red Hawk programme के अंदर भी काम कर रही है, जो दोस्तों मेनली यूएस एयरफोर्स के लिए मुख्य ट्रेनर जेट होगा। तो ऐसे में दोस्तों जब इतने बड़े प्रोजेक्ट पे ये काम कर रही है, एलसीए Tejas की भी फ्रंट बॉडी सप्लाई कर चुकी है, तो ऐसे में दोस्तों जो हमारे आने वाले प्रोग्राम है जैसे कि तेजस मीडियम वेट फाइटर या फिर twin engine deck based fighter, even दोस्तों AMCA, उसके लिए भी ये फ्रंट फ्यूसिलेज असेंबली सप्लाई कर सकती है। इसके अंदर कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी कि इसे न चुना जाए, क्योंकि दोस्तों अब हम ये कह सकते हैं कि इसे इस काम के अंदर महारत हासिल हो गई है और इवन स्पेशली इंडियन Company है तो हम किसी बाहर की को वैसे भी नहीं चुनेंगे। तो ये एक फ्रंट रनर के रूप में उभर के आ सकती है और ये इंडिया की डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग के लिए और मेक इन इंडिया के लिए बहुत ही बड़ी बात है। धन्यवाद, जय हिंद।